बिहार में रविवार शाम को चार IAS अधिकारियों का तबादला हुआ। संख्या भले ही कम हो, मगर ये सभी अहम ओहदे वाले हैं। सबसे चौंकाने वाला ट्रांसफर पटना के कमिश्नर कुमार रवि का रहा। एक समय में वो पटना के जिलाधिकारी भी रह चुके हैं। रविवार को दिन भर वो मुख्यमंत्री nitish kumar के साथ अलग अलग जगहों पर घूमते रहे। बरसात में जल जमाव से पटना को बचाने के लिए किए गए उपायों के बारे में स्पॉट विजिट कराते रहे। मगर ब्यूरोक्रेसी की भी अजीब दुनिया है। शाम होते होते उनका तबादला सीधे मुख्यमंत्री सचिवालय में कर दिया गया। 2001 बैच के IAS अधिकारी मयंक वरवड़े को पटना का नया कमिश्नर बनाया गया है। बिहार सरकार की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार मगध प्रमंडल के कमिश्नर रहे मयंक वरवड़े को पटना का कमिश्नर बनाया गया है। मयंक के पास बिपार्ड गया के अपर महानिदेशक का भी अतिरिक्त प्रभार था। मयंक वरवड़े के तबादले के बाद गया के डीएम त्यागराजन एमएस अगले आदेश तक मगध प्रमंडल के कमिश्नर के साथ ही बिपार्ड गया के अपर महानिदेशक की भी जिम्मेदारी संभालेंगे। इसके अलावा ग्रामीण विकास विभाग के सचिव पंकज कुमार पाल को ऊर्जा विभाग की अतिरिक्त जिम्मेदारी सौंपी गई है। उन्हें ऊर्जा विभाग के सचिव का प्रभार सौंपा गया है। Pankaj Kumar Pal Bihar state power holding company limited के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक के भी अतिरिक्त प्रभार में रहेंगे। अब तक पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के सचिव रहीं वंदना प्रेयसी का भी तबादला कर दिया गया है। वंदना प्रेयसी को उद्योग विभाग का सचिव बनाया गया है। उनके पास आधारभूत संरचना विकास प्राधिकार के प्रबंध निदेशक का भी अतिरिक्त प्रभार है। इसी प्रकार भवन निर्माण विभाग के सचिव कुमार रवि को मुख्यमंत्री सचिवालय में सचिव बनाया गया है। कुमार रवि अगले आदेश तक सचिव भवन निर्माण विभाग और बिहार राज्य भवन निर्माण निगम के प्रबंध निदेशक के भी अतिरिक्त प्रभार में रहेंगे। इनके अलावा उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक को इस्पात मंत्रालय में सचिव के पद की जिम्मेदारी दी गई है। तो भारत सरकार की ओर से नियुक्त किए जाने के बाद नई जगह पर उन्हें योगदान की स्वीकृति दे दी गई है।